खापरखेड़ा के दहेगांव रंगारी स्थित hotel Empire Grill family restaurant में संचालित हुक्का पार्लर पर छापामार कार्रवाई की गई। यह कार्रवाई स्थानीय अपराध शाखा की टीम ने शुक्रवार को की। पुलिस ने होटल के मालिक और मैनेजर को गिरफ्तार कर उनके पास से बारह हजार सौ रुपयों का माल जब्त किया है। हुक्का पार्लर पर कार्रवाई में गिरफ्तार लोगों में होटल मालिक नेहल संजय रामटेक, मैनेजर शक्ति कुमार फुलेलचंद शर्मा शामिल है। स्थानीय अपराध शाखा के पुलिस अधिकारियों को सूचना मिली थी कि Nagpur सावनेर भोपाल राष्ट्रीय राजमार्ग पर कुछ होटलों में हुक्का पार्लर चलाए जा रहे हैं। इसके बाद टीम ने नकली ग्राहकों को खापरखेड़ा थाना की सीमा के अंतर्गत सावनेर के दहेगांव स्थित hotel Empire Grill family restaurant में भेजा। जैसे ही यह स्पष्ट हुआ कि वह हुक्का पार्लर चल रहा है, टीम ने छापेमारी की। उन्होंने होटल मालिक को गिरफ्तार किया। स्थानीय अपराध शाखा के पुलिस निरीक्षक अनिल जिट्टावार ने बताया कि कार्रवाई के हुक्का पार्लर से विदेशी शराब, बियर, हुक्का के बर्तन, हुक्का के पाइप, तीन अलग अलग तरह की प्रतिबंधित सुगंधित तंबाकू भी बरामद की गई है। सामग्री की कुल कीमत बारह हजार सौ रुपये थी। खापरखेड़ा पुलिस ने धारा पैंसठ ई, तिरासी, चौरासी, सहकलम चार, इक्कीस, सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद अधिनियम 2003 सह धारा 33 के तहत मामला दर्ज किया है।